Good morning students, welcome to my new lecture of industrial fluid power. Last lecture में हमने डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व का सीक्वेंसिंग वाल्व पढ़ा था। इसका यूज़ हमने सीक्वेंसिंग ऑपरेशन के लिए किया था, वो हमने वहाँ पर देखा था। जिन्होंने लास्ट लेक्चर नहीं देखा वो देख लीजिएगा, मैं आई बटन पे आप क्लिक करके वहाँ देख सकते हैं, मैं वहाँ पर लिंक प्रोवाइड कर, करवा दूँगा। तो हमने यहाँ पर आज पढ़ना है flow control valve. Flow control valve होता क्या है वो हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, देखने के बाद शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो Flow Control Valve होता क्या है, Flow Control Valve का यूज़ कहाँ करते हैं वो हम लोग को यहाँ पर देखना है। तो आपको नाम से ही पता चल रहा है फ्लो कंट्रोल मतलब कोई भी फ्लो हम लोग कंट्रोल कर रहे हैं। तो एक्चुअल में Flow Control Valve का यूज़ hydraulic सर्किट में जो प्रेशराइज फ्लूइड पंप से आता है और जो एक्चुएटर में इन करता है, तो उसके पहले हम लोग फ्लो को कंट्रोल करते हैं, उसके उसके फ्लूइड के फ्लो को कंट्रोल करते हैं, कितना डिस्चार्ज फ्लूइड में जाना, कितना डिस्चार्ज एक्चुएटर में जाना चाहिए, कितना फ्लो रेट से जाना चाहिए, उसको हम लोग यहाँ पर कंट्रोल करते हैं इस वाल्व के थ्रू। एक्चुअली में जो एक्चुएटर होता है, एक्चुएटर का स्पीड काफ़ी मायने रखता है। जो एक्चुएटर में मूवमेंट होता है उसका स्पीड जो होता है वो काफ़ी मायने रखता है। उसी स्पीड पर जो हमें वर्क मिलता है, वर्क वर्क जो हम लोग को लोड को अपवर्ड मोशन देना रहता है या लो लोअर डाउनवर्ड मोशन देना रहता है, तो वहाँ पर स्पीड को हम लोग कंट्रोल करना पड़ता है। अदरवाइज़ काफ़ी हाई स्पीड से अगर फ्लूइड आ गया तो क्या होगा कि कोई भी अगर लाइट लोड उस पर है तो उसे काफ़ी हाई स्पीड से अगर अपवर्ड मोशन देगा तो हो सकता है वो गिर जाए या डाउनवर्ड आ जाए तो कुछ हवा पर कुछ आ जाए कुछ देर के लिए, तो ऐसा वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकता है। तो हम लोग उस हिसाब से फ़्लो को कंट्रोल करते हैं। फ्लूइड जब एक्चुएटर में इन करता है उसके पहले हम लोग फ्लूइड के फ़्लो को कंट्रोल करके एक्चुएटर में इन कराते हैं, क्योंकि अगर फ्लूइड के फ़्लो को कंट्रोल करके इन कराएंगे तो क्या होगा, जो एक्चुएटर का मूवमेंट होगा, जो एक्चुएटर का स्पीड होगा, वो हम लोग कंट्रोल कर पाते हैं इसके थ्रू। Flow Control Valve के थ्रू क्या करते हैं हम लोग एक्चुएटर के स्पीड को कंट्रोल कर पाते हैं और जितना स्पीड हमें डिज़ायर्ड होता है वो स्पीड हम लोग यहाँ से फ्लो को कंट्रोल करके मेंटेन कर पाते हैं। तो ये किस पे डिपेंड करता है, यहाँ पर जैसे आपने एक देखा होगा घरों में जो टैप टैप नल होता है, जो नल होता है, आपने देखा होगा जैसे ही हम लोग उसका ओपन करते हैं तो फ्लूइड का फ्लो जो होता है वहाँ पर जो वाटर होता है वो काफ़ी तेज़ हो जाता है, और अगर थोड़ा सा क्लोज करते हैं थोड़ा सा कम होने लगता है। तो सेम यहाँ पर भी उसी पे डिपेंड करता है, जैसे जैसे एरिया को हम लोग ओपन करके ओपन करते जाते हैं एरिया बड़ा होते जाता है वहाँ पर और फ्लूइड का फ्लो जो होता है बढ़ते जाता है। और जैसे जैसे हम लोग उसको क्लोज करते हैं तो एरिया जो होता है सप्लाई वाटर जो वहाँ जो सप्लाई फ्लूइड होता है उसका एरिया धीरे धीरे रिड्यूस होते जाता है और वहाँ पर जो होता है वो क्लोज होने लगता है और फ्लूइड का जो फ्लो होता है वो धीरे धीरे स्पीड उसका जो फ्लो रेट होता है वो कंट्रोल हो जाता है और वो जो एक्चुएटर में जाता है वो कम रेट से जाता है। इसका डायग्राम हम लोग construction देख लेते हैं कैसा होता है। सेम वैसा ही है जैसा टैप वाटर का होता है। यहाँ पर टैप का होता है जो नल का होता है घरों में जो हम लोग वाटर के लिए यूज़ करते हैं, सेम वैसा ही यहाँ पर फंक्शन होता है। आप देख लो यहाँ पर इसका फंक्शन सेम होता है जैसे हम लोग घरों में नल यूज़ करते हैं, टैप यूज़ करते हैं, सेम वैसा ही होता है। यहाँ पर आप देखो इसका construction, ये यहाँ पर निडल है जो ओपन और क्लोज के लिए यहाँ पर यूज़ होता है। ये इसका मेन लाइन है, यहाँ से फ्लूइड फ्लो होगा और यहाँ पर जाने वाला है, मतलब आगे में एक्चुएटर लगा हुआ होगा और यहाँ पर ये इसको क्लोज किए हुए फिलहाल इस कंडीशन में ये नोब है जिससे हम लोग कंट्रोल करते हैं इसका कितना ओपन होना चाहिए, कितना कंट्रोल होना चाहिए। यहाँ पर आगे में निडल लगा हुआ है, अब इसी से हम लोग कंट्रोल कर रहे हैं। अब आगे देखेंगे, थोड़ा सा हमने यहाँ पर ओपन किया, हल्का सा इसको टर्न किया, टर्न करने से थोड़ा सा ओपन हुआ तो जिससे क्या हुआ, फ्लूइड का फ्लो जो होगा तो थोड़ा सा यहाँ पर ओपन होकर जाने लगेगा। फ्लूइड का स्लो रेट से फ्लूइड यहाँ पर फ्लो होकर एक्चुएटर में जा रहा है। और थोड़ा सा हमने ओपन किया तो यहाँ पर क्या हो गया, फुल्ली ओपन हो गया, फुल्ली ओपन हो गया, जिससे क्या हो गया, फ्लूइड इजीली यहाँ पर जितना प्रेशराइज फ्लूइड जिस स्पीड से आ रहा था उस स्पीड से यहाँ पर उस वेलोसिटी से यहाँ पर इन कर रहा है, उस फ्लो रेट से यहाँ पर इन करेगा और उस फ्लो रेट से यहाँ पर इन करेगा तो फ्लूइड जो एक्चुएटर का स्पीड होगा वो यहाँ पर इस केस में हाई होगा, इस केस में थोड़ा कम होगा और यहाँ पर तो एक्चुएटर में मोशन होगा ही नहीं क्योंकि फ्लूइड का फ्लो यहाँ पर हो ही नहीं रहा है। तो हमने बहुत जगह Flow Control Valve का यूज़ करके आपको दिखाया था, जब हमने सर्किट पढ़ा था वहाँ पर meter in circuit, meter out circuit, तो इन करते टाइम हम लोग फ्लो को कंट्रोल करते थे, आउट करते टाइम करते टाइम फ्लूइड को फ्लो को कंट्रोल करते थे, तो इसी का हम लोग वहाँ पर यूज़ करते हैं। ये फ्लूइड का flow control valve second unit में भी पढ़ना था, लेकिन हमने वहाँ पर उसका लेक्चर नहीं बना पाया था, तो लेक्चर आपको यहाँ पर न्यूमेटिक में भी पढ़ना है, hydraulic में भी पढ़ना है। यहाँ पर अगर गैसेज यूज़ कर रहे हैं तो वो न्यूमेटिक के लिए हो जाएगा और अगर यहाँ पर लिक्विड यूज़ कर रहे हैं तो वो hydraulic के लिए हो जाएगा। ये इसका construction है, working भी आपने देख लिया है, इसमें कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ हमें नहीं पढ़ना है। बस इसका जैसे हमने घरों में नल यूज़ करते हैं सेम वैसा ही यहाँ पर Flow Control Valve का फंक्शन है। इसका यूज़ हम लोग फ्लूइड के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए करते हैं और जो और मेन फंक्शन जो हो गया फ्लूइड के फ्लो को अगर हमने कंट्रोल किया तो क्या हुआ कि hydraulic जो एक्चुएटर है या न्यूमेटिक एक्चुएटर है उसका हम लोग स्पीड को कंट्रोल कर पाते हैं Flow Control Valve का वाल्व से। आपने सर्किट में आपको अगर ध्यान में होगा तो हमने इसका यूज़ किया था मीटर इन सर्किट में। तो मीटर इन सर्किट में जो फ्लूइड इन करता था एक्चुएटर में उस उसके इन इनलेट के साइड हम लोग यहाँ पर Flow Control Valve लगाते थे, जिससे क्या होता था कि जो फ्लूइड इन करता था वहाँ पर वो फ्लूइड के फ्लो को कंट्रोल करके इन कराता था, जिससे क्या होता था कि जो मूवमेंट होता था पिस्टन का वो कंट्रोल मैनर में होता था। तो आप अगर सर्किट वो नहीं देखे होंगे तो सर्किट का लेक्चर भी मैंने दिया है यहाँ पर, आप देख लोगे, वहाँ पर भी लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा आपको। आप यहाँ पे देख रहे होगे, यहाँ पर जैसे ही हम लोग नोब को थोड़ा सा टर्न करके ओपन करते हैं तो यहाँ पर एरिया थोड़ा सा बढ़ जाता है। एरिया बढ़ने की वजह से ये फ्लूइड जो होता है वो ए साइड से बी साइड में चला जाता है और जहाँ पर एक्चुएटर में जाना है वहाँ पर कंट्रोल्ड मैनर में यहाँ पर फ्लूइड फ्लो होता है। और यहाँ पर भी आप देखो, यहाँ पर हमने और ओपन कर लिया, नोब को ट्विस्ट करके और ऊपर कर दिया, जिससे क्या हो गया, ये फ्लूइड जो है इजीली यहाँ पर फ्लो हो रहा है। यहाँ पर एरिया आप देखो यहाँ पर और ज़्यादा हो गया। तो सेम यहाँ पर जो फंक्शन इसका होता है एरिया को ओपन और एरिया को क्लोज करने पर काम करता है। अगर एरिया हमने बढ़ा दिया तो फ्लूइड का फ्लो जो हो रहा है वो ज़्यादा फ्लो रेट से हो रहा है, जिससे क्या हो रहा है एक्चुएटर में स्पीड जो हो रहा है वो ज़्यादा हो रहा है। एक्चुएटर का स्पीड को कंट्रोल करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पर अलग अलग लोड होते हैं, अलग अलग हाई लोड होता है, लो लोड होता है, उस हिसाब से हम लोग को एक्चुएटर को मूवमेंट देना होता है। हम लोग अचानक से एक्चुएटर का मूवमेंट नहीं दे सकते हैं, इसलिए हम लोग को फ्लूइड को फ्लो करके ही सब अंदर में फ्लूइड को फ्लो को कंट्रोल करके ही हमें सप्लाई करना पड़ता है। इसलिए यहाँ पर Flow Control Valve जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पर एरिया पे ही डिपेंड करता है। ये सिंपल Flow Control Valve है, सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म है Flow Control Valve में। Flow Control Valve में और भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर Flow Control Valve में और भी और, और भी काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन होता है। बस हम लोग यहाँ पर सिंपल Flow Control Valve देख लिया है, जिससे आपको आइडिया लग गया होगा कैसे कैसे इसको यूज़ करते हैं। और मीटर इन सर्किट तो आपको बता ही दिया, मीटर इन सर्किट में इसका यूज़ करते हैं। मीटर इन सर्किट में आप जब वहाँ पर पढ़े होंगे, जो लोग नहीं देखे वो देख लीजिएगा। मीटर इन सर्किट में कैसे यूज़ करते हैं वहाँ पर भी आपको दिखाया गया है। तो symbol देख लेते हैं, symbol कैसा होता है। Symbol देखते हैं symbol कैसा होता है। Symbol हमने वहाँ पर सर्किट में इसका यूज़ किया था, आप देखो सर्किट में इसका कैसा हमने बताया था, आपको अगर याद होगा तो आप देख सकते हैं। ये मेन सप्लाई था और यहाँ पर हमने थोड़ा सा आर्क जैसा बनाया था और आर्क बनाकर यहाँ पर एक एरो बना दिया था जो नोब का काम करता था। मतलब हम लोग जितना नोब को यहाँ पर एडजस्टेबल नोब है, इससे हम लोग इसका सप्लाई को जो आर्क है इसको हम लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर टाइट कर दिए तो ये थोड़ा सा आर्क कम हो जाएगा और अगर लूज़ करते हैं तो थोड़ा सा यहाँ पर स्पेस ज़्यादा हो जाएगा। वही दिखाने का मतलब था। तो यहाँ पर देख लेते हैं इसका symbol, वैसे आपको मैं समझा दिया symbol कैसे बनता है। यहाँ पर आप देख लो, ये इसका symbol है। ये एरो शो कर रहा है कि फ्लूइड का सप्लाई इधर से इधर जा रहा है। एरो शो कर रहा है कि जो फ्लूइड है वो इधर से इधर जा रहा है। ये बॉक्स वाल्व को शो कर रहा है। ये आर्क मतलब फ्लो को कंट्रोल कर रहा है और ये जो है ये एडजस्टेबल नोब है, नोब है जिसे हम लोग इसके जो ओपनिंग को हम लोग जो ऑरिफिस का ये जो काम कर रहा है, जो ऑरिफिस का काम कर रहा है उसको हम लोग कम ज़्यादा ओपन और क्लोज कर रहे हैं। ये इसका symbol है। तो हमने देख लिया Flow Control Valve क्या होता है। इस तरह से हमने सारा वाल्व कंप्लीट कर लिया है। अब फिफ्थ यूनिट में देख लेते हैं, कुछ एक दो टॉपिक और बचा हुआ है जिससे हम लोग फिफ्थ यूनिट कंप्लीट कर लेंगे और फिर लास्ट में सिक्स यूनिट भी कंप्लीट कर लेंगे। जल्द ही हम लोग दोनों कंप्लीट कर लेते हैं। तो वीडियो को यहीं पर स्टॉप करते हैं। वीडियो में जो भी डाउट होगा आप पूछ सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए thank you so much. देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और channel को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.